दिल्ली भी हमारी पंजाब भी हमारा अब धरने पे धरना लगा के मार डालूँगा समझ गए? समझ गए? दिल्ली भी हमारी दिल्ली भी हमारी पंजाब भी हमारा अब धरने पे धरना लगा के मार डालूँगा मुफ्त में मिलेगा पानी बीजली दवाई मुफ्त भारत को श्री लंका बनागे मार डालूंगा भारत समझ में आया आपकी तालियां में एक बार जोड़दार तालियां बजा के बताऊ दिल लेवे हमारी क्या बेठा क्या लेटा हुआ भी सुन रहा है दो माना कि आपके शरीर का वो हिस्सा थोड़ा विस्तार पा गया है दिल लेवे हमारी पंजाब वे हमारा अब धरने पे धरना लगा के मार डालूंगा मुफ्त में मिलेगा पानी वीजली दवाई मुफ्त भारत को शिलंगा बना के मारे डालूँगा भारत को शिलंगा मैंने बताया नहीं इन सबने नाम लिये मैंने नाम लिया क्या लाखन जी नहीं लिया आपकी पोस्वाल वाली तालिया आगनी चाहिए संकट पढ़ा यदी तो सलवार पहनूंगा नाम नहीं ले रहा हूं नहीं ले रहा हूं आप समझ जाओगे मैं किसके बारे में पढ़ रहा हूं क्योंकि आप समझतार हो हां देखो आप रोज रात को इत्ती बज़े बोलते हो संकट पढ़ा यदी तो सलवार पहनूंगा संकट पढ़ा यदी तो सलवार पहनूंगा स्वदेशी हूं विदेशी चबा के मार डालूंगा और अगली पंक्ति पे दो इंच उछल जाओगे इंच कम रखे हैं किसी किसी एक अमर में दर्द हो चकता है वहाँ वालना डॉक्सा को पास जाओगे संकट पढ़ा यदी तो सलवार पहनूंगा स्वदेशी हूं विदेशी चबा के मार डालूंगा शत्रूओं से नित्त ही कराऊंगा कपाल भाती एक अख अपनी दबा के मार डालूंगा इन सब के लिए मैंने तालिया बज़ेई थी ये पेछे बैठा ऐसे है आज़े कवी है कि कांग्रेसी पीछे देखता हूं तालिया बज़ेदा वाँ क्या वाँ संकट पड़ा यदि तो सलवार पहनूंगा स्वदेशी हूं विदेशी चबा के मार डालूंगा शत्रूओं से नित्त ही कराऊंगा कपाल भाती एक अख अपनी दबा के मार डालूंगा मैं नाम नहीं ले रहा हूं किसी का नाम नहीं ले रहा हूं अपन को नाम ले जब आप इतने समझदार हो समझ रहे हो खुलेया मसड को पे प्यार न करेगा कोई रोमियों को थाने पहुचा के मार डालूंगा कान खोल सुन लेना माफिया का बाप हूं में आब मेवाड की तालिया मिले है कान खोल सुन लेना माफिया कब आप हूं में ऐसा बुल डोजर चला के मार डालूगा ऐसा एक बार दोनों हाथ हवाँ में उठा कर जोड़दार तालिया बजा के बताएं कि आप मुझे भी सुना आप पहली पंक्ति में आप समझ जाएंगे कि मैं किसके लिए कह रहा हूं नाम आप तक नहीं लिया लेकि खाऊंगा ने खाने दूंगा खाऊंगा ने खाने दूंगा न कहीं दबाने दूंगा भाई और बहनों सुना के मार डालूंगा खाऊंगा ने खाने दूंगा न कहीं दबाने दूंगा भाईयों बहनों मैंने इनको सो रुपे दिये थे मैंने तो हजार रुपे बाटे थे बाकी नो कहा है खाऊंगा देखाने दूंगा न कहीं दबाने दूंगा भाईयों वह बेहनों सुना के मार डालूंगा और कविता में कभी-कभी चमतकार होता है अगली पंक्ती में एक चमतकार मेरी जोली में आ गया है यह एहिंकार नहीं है लेकिन अपने शहर का प्यार जब जब मुझे मिलता है तो मुझे लगता है कि मेरा शहर मुझे आशिरवात दे रहा है अगली पंक्ति अगर आप तक पहुंच जाए तो मुझे आपका प्यार मिले जितने लोग यहां बैठे हैं खाऊंगा न खाने दूंगा न कहीं दबाने दूंगा भाईयो वह बहनो सुनाके मार डालूंगा वनवास भेज दूंगा राम के विरोधियों को राम जी का मंदिर बना के मार डालूंगा सीटिया बजा रहे हैं कि तुम्हारा करेक्टर अच्छा नहीं है अच्छा ऐसा चार पंक्तियां और सुना दो और यह पंक्तियां कहीं भी पहुंश तकती है जहां भी प्रचार करने के लिए जाऊंगा में अपनी ही पाल्टी मिटा के मार डालूंगा आपकी तालिया अनंता तक पहुंचे आपकी तालिया ताजरावली तक पहुंचे और कॉंग्रेसी तालिया नहीं बजा रहे लेकिन खुशी उनको भी हो रही है कि उनको बुलाया नहीं था जहां भी प्रचार करने के लिए जाऊंगा में अपनी ही पाल्टी मिटा के मार डालूंगा खुद की तबाही पर चिंतन शिविर होगा बैंकोक में छुट्टिया मना के मार डालूंगा समझ में आ गया मैंने नाम लिया आप समझ गये क्योंकि आप सब समझदार हो एक बार ज़रा वह इतालिया बजा दीजिए तक ही मुझे लगे कि हाँ आप सुनना चाहते हैं अब भी मैं नाम नहीं लूँगा फिर भी आप समझ जाएंगे चाहे मेरी गर्दन पे छुरी ही रख दो पता नहीं कौन सा मवेशी है नाम नहीं लिया इशारा किया चाहे मेरी गर्दन पे छुरी ही रख दोगे जहें नहीं बोलूंगा सता के मार डालूंगा जहां जहां जाओंगा मैं ऐसे ही बयान दूंगा अगर आपने भी सोचा हो जो मैं सोच रहा हूँ तो आपकी सोच को मेरी तालियों से अपनी तालियों से मुझ तक पहुचा देना चाहे मेरी गर्दन पे छुरी ही रख दोगे जय नहीं बोलूँगा सता के मार डालूँगा जहां जहां जाओंगा मैं ऐसे ही बयान दूँगा बीजेपी को वहां से जिता के मार डालूँगा और आखरी खाली यदि मुझ से कराओगे जो बंगला तो बंगले की टोंटियां चुरा के मार डालूँगा खाली यदी मुझ से कराओगे जो बंगला तो बंगले की टोंटियां चुरा के मार डालूंगा आपकी सुनूंगा नहीं बापकी सुनूंगा नहीं साइकिल को पंचरे करा के मार डालूंगा